जय श्रीराधाकृष्ण भगवान जी की जय, महालक्ष्मी माता की जय, दीपावली उत्सव की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज की इस विशेष वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि दीपावली के त्यौहार के दिन सायंकाल में पूजा का shubh muhurt कौन सा है, किस समय में पूजा करनी ज़्यादा फलदायक मानी जाती है, सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे हिंदू धर्म का सबसे बड़ा जो त्योहार है वो दीपावली ही माना जाता है। दिवाली हमारे हिंदू धर्म का सबसे बड़ा त्योहार है। इस त्योहार को सभी पूरी श्रद्धा भावना से मनाते हैं, पूरी खुशी से मनाते हैं। त्रेता युग की बात है जब भगवान श्री रामचंद्र जी महाराज माता सीता और लक्ष्मण जी सहित 14 वर्ष का वनवास पूरा करके अयोध्या में वापस आए थे, तो उस दिन कार्तिक मास की अमावस्या तिथि का दिन था। सभी अयोध्यावासी खुशी से झूम रहे थे और भगवान के आने की खुशी में सबने दीपक जलाए थे, दिए जलाकर प्रभु का स्वागत किया था। तो उस समय से आज तक दीपावली का ये परम सुंदर त्योहार दीपकों के रूप में मनाया जाता है। तो इस वर्ष दिवाली का ये सुंदर त्योहार 12 नवंबर दिन रविवार को मनाया जाएगा। जी हाँ, इस वर्ष दिवाली 12 नवंबर 2023 दिन रविवार की है। अमावस्या तिथि का आरंभ 12 नवंबर दिन रविवार को दोपहर दो बजकर चौवालीस मिनट पर हो जाएगा और अमावस्या तिथि की समाप्ति 13 नवंबर दिन सोमवार को दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट पर हो जाएगी। और दिवाली के दिन जो विशेष रूप से महालक्ष्मी माँ और श्री गणेश जी महाराज जी की पूजा होती है वो सायंकाल में ही होती है, प्रदोष काल में ही होती है। इस कारण दिवाली का त्योहार 12 नवंबर दिन रविवार को ही मनाया जाएगा। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि 12 नवंबर दिन रविवार को दिवाली के परम सुंदर त्योहार के दिन सायंकाल में महालक्ष्मी माँ और गणपति जी महाराज जी की पूजा का shubh muhurt कौन सा है, वो जानकारी हम आपको यहाँ पर देने जा रहे हैं। तो दीपावली के त्योहार के दिन अर्थात तो 12 नवंबर दिन रविवार को जो पूजा का shubh muhurt है वो साय पाँच बजकर उनतालीस मिनट से लेकर साय सात बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। ये पूजा का shubh muhurt है। इस समय के बीच में आप सब परिवार मिलकर भगवान जी का पूजन कीजिए, महालक्ष्मी माँ का पूजन कीजिए, गणपति जी महाराज जी का आप पूजन कीजिए। पूरी श्रद्धा भावना से की गई पूजा को भगवान स्वीकार करते हैं और घर पर भगवान की सदा कृपा बनी रहती है, परिवार में सुख संपत्ति आनंद आते हैं। तो ये पूजा का shubh muhurt है। लेकिन मान लीजिए किसी कारणवश आप पूजा के इस shubh muhurt में पूजा नहीं कर पाए, तो इसके लिए हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि दीपावली के दिन अगर आप shubh muhurt में परिवार के सहित किसी कारण पूजा नहीं कर सकते तो आप पूजा के shubh muhurt के बाद भी पूजन कर सकते हैं। दीपावली के ये त्योहार में पूरी तरह से हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में ये स्पष्ट बात बताई हुई है, क्योंकि त्रेता युग में जब भगवान श्री रामचंद्र जी महाराज माता सीता जी सहित और लक्ष्मण जी सहित 14 वर्ष का वनवास पूरा करके वापस अयोध्या आए थे, तो उस समय अयोध्या वासियों ने सारा दिन सारी रात पूरा दीपक जलाकर भगवान जी का स्वागत किया था। तो दीपावली का सारा दिन भगवान की पूजा के लिए शुभ माना जाता है। भाव भक्ति के अनुसार आप अगर दीपावली के त्योहार के दिन सायकाल में पूजा के shubh muhurt के बीच में पूजन नहीं भी कर सकते तो आप बाद में भी पूजा कर सकते हैं। दीपावली का सारा दिन पूजा के लिए शुभ माना जाता है, तो आप बाद में भी पूजन कर सकते हैं, तब भी आपको पूजा का पूरा फल अवश्य मिलेगा ही मिलेगा। यहाँ पर हम आपको ये बता दें कि आम तौर पर दीपावली की शाम में भक्त महालक्ष्मी माँ और साथ में गणपति जी महाराज जी का पूजन करते हैं, लेकिन लोग भगवान श्री रामचंद्र जी महाराज जी का पूजन नहीं करते। हालांकि दीपावली का ये त्योहार भगवान श्री रामचंद्र जी के वापस अयोध्या आने की खुशी में मनाया जाता है। इस कारण दीपावली के दिन सायकाल में भगवान श्री राम जी का पूजन भी अवश्य करना चाहिए, तभी पूजन पूरी तरह से संपूर्ण माना जाएगा। तो कुछ भक्त दीपावली के दिन प्रदोष काल का shubh muhurt, वृषभ काल और रात्रि में मध्यकालीन जो निशीथ काल का shubh muhurt होता है वो भी पूछते हैं, तो वो हम आपको यहाँ पर अब बताने जा रहे हैं। दीपावली के दिन अर्थात 12 नवंबर दिन रविवार को सायकाल में प्रदोष काल का जो shubh muhurt है वो साय पाँच बजकर उनतीस मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। ठीक ऐसे ही वृषभ काल shubh muhurt साय पाँच बजकर उनतालीस मिनट से लेकर साय सात बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा। अब आगे बात आती है जो महानिशीथ काल होता है, अर्थात जिसको मध्य रात्रि का पूजन का shubh muhurt कहा जाता है, वो रात्रि ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से लेकर मध्य रात्रि बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। ये सारे मुहूर्त हमने आपको बता दिए हैं, तो सारी जानकारी आपको दे दी गई है। फिर भी आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो आप निसंकोच हमें फोन करके सारी जानकारी ले सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर आप सामने मोबाइल की स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की दीपावली उत्सव की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय दीपावली उत्सव की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।